आइए इनका सामना करते हैं। लगभग हम सभी को गुप्त मार्ग पसंद होते हैं। आपको ये ज्यादातर अडवेंचरस मूवीज़ में देखने को मिलते होंगे, जैसा कि हम इंडियाना जोन्स या घूमने वाला फायर प्लेस, यहाँ तक कि पुराने टूटे फूटे घर में भी सभी कमरों के पीछे एक रहस्य छुपा होता है। इन्हें इतिहास में कई बार या तो प्रीस्ट को छुपाने के लिए या फिर मर्डर विक्टिम्स को छुपाने के लिए इस्तेमाल किया गया है। लेकिन आजकल आपको ये वाइन रखने की जगह या फिर बच्चों के खेलने की जगह के रूप में देखने को मिल सकता है। <laughs> वैसे इन छुपी हुई जगहों को थोड़ी बहुत इंजीनियरिंग की जरूरत तो पड़ती है ताकि इन्हें सही से इस्तेमाल किया जा सके, इसीलिए तो ये किसी भी घर में एक खास जगह का एहसास देते हैं। तो आइए आज हम कुछ ऐसे ही छुपे हुए घर और गुप्त मार्ग देखते हैं जिन्हें देखकर आप चौंक जाएँगे। सबसे पहले तो ये बिल्कुल सही नहीं होगा कि हम छुपे हुए रास्तों के बारे में बात करें और क्रिएटिव होम इंजीनियरिंग के बारे में बात ना करें। इस कंपनी को home automation engineer Steve Humble द्वारा शुरू किया गया था, जो आपके घरों में छुपी हुई जगहों को बनाने में माहिर है और इन्होंने सच में वाकई काबिल तारीफ काम किया है। अब उदाहरण के तौर पर इन सीढ़ियों को देख लीजिए। इन्हें देखकर आपको बिल्कुल शक नहीं होगा कि ये कोई आम सीढ़ियां नहीं है, लेकिन जैसे ही घर का मालिक रिमोट से एक बटन दबाता है तो ये सीढ़ियां ऊपर उठती हैं, जिसके उस पार आपको एक खिलौनों से भरा हुआ कमरा देखने को मिल सकता है, जहां टेलीविजन से लेकर बहुत सारे खिलौने हैं। ये खासकर तब काम आते हैं जब ये शैतान हमारे कंट्रोल के बाहर हो जाते हैं और आपको थोड़ी शांति चाहिए होती है। यहाँ पर स्टीव को काम करते हुए आप देख सकते हैं। इन्हें देखकर ऐसा लगता है जैसे ये किसी आम ड्रॉवर पर बैठकर काम कर रहे हैं, लेकिन जब स्टीव इस मैकेनिज्म को एक्टिव करते हैं तो लकड़ी का ये भारी भरकम फर्नीचर धीरे से खुल जाता है, जहां से आपको एक सीक्रेट रास्ता नजर आएगा जो आपको एक ऐसी जगह पर ले जाएगा जहां आप जाना चाहते हैं। यहाँ पर इंजीनियरिंग की क्वालिटी की दाद देनी पड़ेगी और सच कहूँ तो यहाँ बस सिर्फ एग्जैक्ट कैलकुलेशंस ही काम आ सकते हैं। अगर इनका एक छोटा सा हिस्सा भी एक बटा सोलह इंच से भी फर्क दे जाए तो इस सीक्रेट दरवाजे को आराम से देखा जा सकता है और हो सकता है कि ये ठीक से काम भी ना करे। इनके ज्यादातर प्रोजेक्ट्स में बहुत सारी लकड़ियों का इस्तेमाल किया जाता है जो कि इंजीनियरिंग के लिए एक बढ़िया सामान नहीं मानी जा सकती, क्योंकि आप इन्हें कितना भी तोड़ मरोड़ लें लेकिन ये तापमान और नमी के हिसाब से ही काम करते हैं। सीएचई के चीफ इंजीनियर एक प्रोग्राम का इस्तेमाल करके ये पता लगा सकता है कि एक लकड़ी की बनी हुई संरचना को कितना विकृत किया जा सकता है। ये फायर प्लेस जो हमें एक सीक्रेट जगह पर ले जाती है, ये मेरा सबसे पसंदीदा उदाहरण है। इन्हें एक नहीं बल्कि दो तरीकों से खोला जा सकता है। सबसे पहले तो आपको शेक्सपियर की ब्रॉन्ज स्टैचू को फ्लिप करना होगा। <laughs> सॉरी, नहीं नहीं नहीं, विलियम का। इससे आप एक फिंगरप्रिंट स्कैनर को प्रकट कर सकते हैं, जहां आप अपनी उंगली को स्वाइप करके पूरे मैकेनिज्म एक्टिवेट कर सकते हैं। लेकिन ये दूसरा तरीका और भी ज्यादा कूल है। क्या आप टेबल पर रखी वो चेस गेम को देख सकते हैं? ये कोई आम चेस सेट नहीं है, ये एक चाबी भी है। जब आप कुछ प्यादों को सही स्क्वायर में रखते हैं तो ये फायर प्लेस किसी जादुई जगह की तरह खुल जाती है। कल्पना कीजिए कि आप अपने किसी दोस्त के साथ चेस खेल रहे हो जिसे कुछ भी पता नहीं है और वो दरवाजा भूल से खुल जाता है। हो सकता है कि आपने उन्हें बॉन्ड की तरह चौंका के रख दिया हो। फायर प्लेसेस को सटीक लीनियर बॉल बेयरिंग ट्रक के पास रखा गया है जो 6000 पाउंड से भी ज्यादा वजन झेल सकते हैं, जिससे इस बात का पता चलता है कि ये कंस्ट्रक्शंस कितने ज्यादा अट्रैक्टिव होते हैं। लेकिन सीक्रेट पैसेजेस के साथ हमेशा खेल और मस्ती नहीं जुड़ी होती। कभी-कभी इन दरवाजों को अंदर मौजूद लोगों को बाहर वाले लोगों से बचाने के लिए बनाया जाता है। इस बुलेट प्रूफ रूम में एक पिन होल वीडियो कैमरा और एलसीडी मॉनिटर लगा हुआ है, जिससे आप देख सकते हैं कि कौन अंदर आ रहा है। वहीं दूसरी ओर स्टील का एक भारी भरकम दरवाजा किसी आम बुक केस की तरह नजर आता है। इसके लिए आपको बस सही बुक को जरा सी टेढ़ी करने की जरूरत होती है और हाँ, फिर आप किसी को भी डरा सकते हैं। यहाँ उनके द्वारा बनाया गया एक और क्रिएशन है जिसे हम एक्सट्रीम मेकओवर भी मान सकते हैं। जब टाई पेनिंगटन अपने हाथ से एक घड़ी पर रात के बारह बजाते हैं तो वहां मौजूद ड्रॉर्स खुल जाता है, जहां आपको एक सीक्रेट कंपार्टमेंट खुलता है। सच में ये बच्चा वाकई किस्मत वाला है। क्रिएटिव होम इंजीनियरिंग उसका एक फाइनल उदाहरण हम एच जी टीवी पर देख सकते हैं। यह आपको कोई आम जगह जैसी लगेगी जहां एक फूलदान रखा हुआ है, लेकिन असल में यहाँ पर एक फिंगरप्रिंट से चलने वाली सिस्टम है जो सीक्रेट कंपार्टमेंट को खोलती है और कोई भी सीक्रेट कंपार्टमेंट तब तक पूरी नहीं होती जब तक वहां क्रॉस तलवारें नहीं है। क्यों, सही कहा ना मैंने? क्या आप कभी किसी पार्टी में जाते हैं और आपको ऐसा लगता है कि काश मेरी शराब को छुपाने के लिए कोई जगह मिल जाती? तो फिर पार्टी करने वाले लोग मेरे साथ बने रहिएगा, क्योंकि अब मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ शराब का एक छुपा हुआ तहखाना। इंजीनियरिंग का ये नमूना फ्रेंच की कंपनी पॉलीकेव द्वारा बनाया गया है ताकि आप अपनी दारुओं को सुरक्षित रख सकें। यहाँ तक कि यहाँ के तापमान को कंट्रोल में भी रखा जा सकता है। इसकी कीमत सिर्फ 9400 है। बस ध्यान रखें कि कोई उस जगह पर खड़ा ना हो जब आप इसे एक्टिवेट कर रहे हो, वरना शायद वे किसी अंगूर की तरह क्रैश हो सकते हैं। आपको वाइन पसंद है या नहीं? तो फिर बियर के बारे में आपका क्या ख्याल है? तो पेश है बियर लिफ्ट। और हाँ, ये बिल्कुल एक लिफ्ट की तरह काम करता है। बियर लिफ्ट आपके फोन पर मौजूद एक ऐप की मदद से चलता है और आप अपना एक थ्री डी प्रिंट कैट फाइल की मदद से बना सकते हैं। अब जर्मनी के क्लासिक इंजीनियरिंग इनोवेशन का नमूना, जिसे देखकर मैं बस इतना कहूंगा कि यहाँ अब आपको एक बोतल ही खोलने की जरूरत है और फिर बस कुछ नई चीजों का मजा लें। शराब से जुड़ा हुआ ये आखिरी एग्जाम्पल है जहां बुक से एक्टिवेटेड घूमने वाली किताब जुड़ी हुई है, जो टीवी देखने वालों के लिए किसी सदमे से कम नहीं है, क्योंकि असल में यहाँ पर टीवी ही गायब हो जाता है और ये पीने वाले लोगों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है, क्योंकि इस टेबल के पीछे एक बेहतरीन बार छुपा हुआ है। तो आप ही बताएं कि आप ये लेना पसंद करेंगे या फिर टीवी देखना। अब ये एक ऐसी चीज है जिसके बारे में मुझे लगता है कि लोग इसे छुपाना नहीं चाहेंगे, और वो है उनके स्विमिंग पूल्स। एक नजर जरा इन वीडियोस पर डाल दें। इस वेट रूम में क्या आपको ये जमीन थोड़ी अजीब नहीं लग रही? जैसे ही यहाँ की जमीन नीचे की ओर जा रही है और यहाँ पर पानी भरता जाता है, और बस कुछ ही मिनट्स में ये जगह जो पहले एक जमीन जैसी नजर आ रही थी वो अब ब्लू लाइटिंग वाले स्विमिंग पूल में तब्दील हो जाती है, जहाँ सीढ़ियां भी हैं। बस यहाँ पर अगर कुछ मिसिंग है तो वो है कुछ शार्क्स जिनके सर पर लेजर लगी हुई हो। तो आइए छुपे हुए स्विमिंग पूल्स के उदाहरण देखते हैं। इस वाले को देखकर आपको ऐसा लगेगा जैसे ये गार्डन में लगाए गए पत्थर हैं, लेकिन जब इन्हें एक्टिवेट किया जाता है तो ये एक स्विमिंग पूल में तब्दील हो जाता है, जिसकी तीन जगह पर अलग अलग गहराइयां हैं। Splash pool, paddling pool and full depth big kid pool. एक बार जब आपका काम हो जाता है तो ये दोबारा से पत्थर में तब्दील हो जाता है।
जिसके केंद्र को आप बारबेक्यू के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सच में ये बहुत ही अच्छा है। क्या आपको सच में स्विमिंग पूल चाहिए, लेकिन आप अपनी लॉन की जगह से किसी तरह का कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहते? तो डरिए मत, लॉन का ये रेक्टेंगल टुकड़े के नीचे छुपा हुआ है एक प्लंज पूल। सच में कभी कभी मुझे समझ नहीं आता कि इन लोगों को ऐसी आइडियाज आते कहाँ से हैं। और अब बात करते हैं मेरे सबसे फेवरेट के बारे में। एक नजर जरा इस इंग्लैंड के सरे के एस्टेट होम पर नजर डालिए, बढ़िया है ना? तो ये और भी बढ़िया तब बन जाता है जब यहाँ की जमीन को एडजस्ट करके इसे आप एक पूल में तब्दील कर सकते हैं। मैं बस एक सजेशन देना चाहूंगा कि इसके शैलो मोड को टिलाइट्स तैरने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है और इस जगह को और भी ज्यादा लग्जूरियस बना देती है ये। अच्छा है ना ये? वार्डरोब और क्लोसेट्स को आप कुछ सीक्रेट रूम्स को छुपाने के लिए आपने देखा होगा, लेकिन इस वीडियो में आपको एक आदमी अपने ऑफिस में जाता हुआ नजर आएगा, लेकिन वो किसी आम इंसान की तरह से दरवाजे से जाने के बजाय नार्निया को खींचता है और अपनी अलमारी के पीछे से घुसता है और दूसरी तरफ उनका असलान उनका इंतजार कर रहा होता है। जादू! अब हम वार्डरोब्स के बारे में बात कर रहे हैं तो मैं आपको एक छुपे हुए कमरे के बारे में बताना चाहूंगा और आप इस क्लोजेट के पीछे चल भी सकते हैं। हो सकता है कि पहले आपको ये एक हेड शेल्फ के जैसा नजर आए, लेकिन जब इसे खोला जाता है तो इसके पीछे आप एक लंबी जगह देख सकते हैं जहां आप अपने सामान को स्टोर कर सकते हैं। आखिरकार मुझे मेरे फ्लैग पोल्स रखने की जगह मिल ही गई। किसी भी सीक्रेट जगह जैसे कि सीक्रेट रूम, पैसेज, इस तरह के स्टोरेज एरिया को छुपाने के लिए पत्थरों का उपयोग बेहतरीन तरीके से किया जा सकता है। इन ईंटों को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि ये खुद ही हमें रास्ता दे देती हैं। एक नजर जरा इस छुपे हुए कमरे पर डालिए। इसे क्रिएटिव रॉक डिजाइन वर्कशॉप के द्वारा बनाया गया है। आपको शायद ऐसा लग सकता है कि यहाँ से अंदर जाने का रास्ता दाईं ओर है, लेकिन असल में रास्ता बिल्कुल आपके सामने है। बस आपको इसके लिए पत्थर से बनी दीवार को धक्का मारना है और यहाँ का सीक्रेट दरवाजा खुल जाता है। यहाँ अंदर आपको एक ऐसा बेसमेंट मिल जाएगा जहाँ आप अपनी पत्नी से चुपचाप बैठकर बात कर सकते हैं। बस उसे ऐसा बता देना कि मैंने आपसे ऐसा कहा है। दुनिया के दूसरे कोनों में भी कई ऐसी जगह हैं जो कि मशहूर या फिर अपने सीक्रेट पैसेजेस और उनके पीछे की कहानियों के कारण बदनाम भी हैं, जैसा कि ब्रिटानिया मैनर के किस्से में आप देख सकते हैं। ये गेम डिजाइनर रिचर्ड गैरिट का पूर्व निवास था, जिसे लॉर्ड ब्रिटिश के नाम से भी जाना जाता था। गैरिटॉट ने अल्टिमा गेम सीरीज बनाई थी। इस गेम को बेचकर पैसे कमाए थे। उनमें से ज्यादातर उन्होंने इस मजेदार घर को बनाने में खर्च कर दिए, जो ऑस्टिन टेक्सास में स्थित है। इस जगह को इसके सीक्रेट पैसेजेस और दुनिया के सबसे डरावनी घर के तौर पर देखा जाता है। इस वीडियो में आप कैरेट को टेंटिकल वाले क्रीचर का इस्तेमाल करते हुए देख सकते हैं, जिसके पीछे मैग्नेटिक सेंसर लगे हुए हैं जो एक कैबिनेट से जुड़े हुए हैं ताकि सीक्रेट पैसेजेस को खोला जा सके। ये पैसेज हमें स्पाइरल सीढ़ियों की ओर ले जाता है जो कि ब्रिटानिया मैनर के केंद्र से जुड़ा हुआ है और ये सभी फ्लोर्स पर हमें जाने की अनुमति देता है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले तो गरियोट का एक क्रेन रेंट पर लेनी पड़ेगी ताकि वो स्टेयर केस को उठाकर उसे उसकी जगह पर रख सके। इन सीढ़ियों के नीचे तीन फ्लोर्स हैं। ये वही जगह है जहाँ रिचर्ड अपनी जादुई चीजें और आर्टिफैक्ट्स डिस्प्ले करते हैं और यहाँ नीचे रिचर्ड कंकाल रखते हैं जिसका नाम पेड्रो है और वे इसे एक कॉफिन में रखते हैं। दरअसल पेड्रो की कब्र को एक मैग्नेटिक चाबी की मदद से खोला भी जा सकता है, जहां एक सेफ है जो असल में एक छुपा हुआ कंपार्टमेंट है। छुपे हुए कमरे के अंदर मेरे हिसाब से इसके लिए एक स्केप रूम बनाना चाहिए जो कि पब्लिक के लिए खुला हो, या फिर इससे और ज्यादा मुसीबत आने वाली है। आपको क्या लगता है? हमने ज्यादातर समय छुपे हुए कमरों को घर के अंदर ही देखा है, क्यों सही कहा ना मैंने? तो एक बार फिर सोचिए, एक नजर जरा इस विक्टोरियन फेस्ड पर भी डालिए जो कि सैन फ्रांसिस्को के हाइट अशबुरी नेबरहुड में है। वैसे तो दिखने में ये आम, थोड़ा कमजोर लेकिन स्टाइलिश घर के सामने का हिस्सा है, लेकिन इसके सामने ये नारंगी रंग में खिड़की के ऊपर नो पार्किंग क्यों लिखा हुआ है? तो दोस्तों ऐसा इसलिए है क्योंकि इस फेस्ट को तब्दील भी किया जा सकता है एक फोर व्हीलर गैराज में। दरअसल सैन फ्रांसिस्को में पार्किंग की जगह बहुत ही कीमती होती है। यही कारण है कि किसी ने ये आर्किटेक्चर का बेहतरीन नमूना बनाया है जो इस मोटराइज्ड मार्वल के साथ आया है। मार्केट में इस तरह का कोई पहला गैराज नहीं है। ऑस्ट्रेलिया के ऑकलैंड में एक घर को ओरिजिनली 1905 में बनाया गया था जो अब जॉन स्मिथ नाम के आर्किटेक्ट का है। अब इसे देखिए कैसे ये फोल्ड होकर आपके सामने फॉक्सवैगन गोल्फ को रास्ते पर आता हुआ देख सकते हैं। तो देवियों और सज्जनों, भविष्य आपके सामने है। अगर आपको भी इसी तरह का एक घर चाहिए तो क्या आप इसके लिए कुछ करना चाहेंगे? तो असल में यूके के लीसेस्टरशायर में एक कपल ने ऐसा ही किया जो अभी तक के दिखाए गए उदाहरणों से बिल्कुल अलग है। उन्होंने अपने घर को एक गैरेज की आड़ में छुपाने की कोशिश की। इस तस्वीर को देखकर आपको बिल्कुल शक नहीं होगा कि यहाँ पर कोई छुपा हुआ घर भी है। लेकिन अब जरा इस दूसरी तस्वीर को देखिए जहां इस गैराज के दरवाजे को नीचे किया गया है, जिससे उस पर आप एक घर देख सकते हैं। दरअसल इस स्कीम के पीछे एक ही मकसद था, वो था प्लानिंग रेगुलेशन से बचने का। लेकिन अफसोस कि इसके लिए कपल को 2000 यूरो फाइन के तौर पर भरने पड़े जगह को बनाने के लिए। अगर हम एक नाइट क्लब में छुपने की बात करते हैं तो बार और क्लब्स को इन दोनों बहुत कुछ करना पड़ता है ताकि सबसे बेहतरीन साबित कर सकें, और इसके लिए वे कुछ ऐसी चीजें करते हैं जैसे कि एक छुपा हुआ एंट्रेंस बनाना। अब वॉशिंग मशीन के अंदर से क्लब में जाने के रास्ते से बेहतर और क्या हो सकता है। ऑस्ट्रेलिया के बायरन बे के फॉल्स फेस्टिवल में इन पार्टी गोअर्स को एक छोटे से गोल दरवाजे में से रेंग कर उस पार जाना पड़ता है ताकि वे क्लब में हो रही पार्टी तक पहुंच सकें जो जोरों शोरों से चल रही है। तेज म्यूजिक, भीषण डांस, ऐसा लगता है जैसे ये जगह मेरे लिए बनी है। ऐसा लगता है जैसे ये इकलौती जगह नहीं है जो लॉन्ड्री के पीछे छुपी हुई है। पेश है यहाँ पर एक एनवाईसी क्लब जो बिल्कुल ऐसा ही करता है, बस फर्क इतना है कि यहाँ एक लॉन्ड्री सच में चलाई जाती है। तो हो सकता है कि जब आप क्लब से बाहर आए तब आप पूरी तरह से साफ हो चुके हों। <laughs> भाई मुझे तो ये नौटंकी सच में पसंद आ गई। आपको इनमें से कौन सा सीक्रेट कमरा सबसे ज्यादा पसंद आया? क्या आपके पास भी ऐसे ही सीक्रेट पैसेजेस बनाने का कोई आइडिया है जो आप दुनिया के साथ शेयर करना चाहेंगे? तो नीचे कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। देखने के लिए शुक्रिया।